दुर्ग में एजिते मुख्य मंत्री के भूमी पूजन के कायक्रम के बाद काफिली की गाड़ी आपस में टकराने को लेकर पी सी सी मिंबर ने कहा माचंडी के अफमान का असर काफिले में नजर आया दुर्ग शहर के वाड तीन मठ पारा में एजित भूमी पूजन कायकरम में पहुंचे छतित गड़ के मुख्य मंत्री विष्ण दिवसाया और अन्य मंत्री गंड के साथ शहर विधायक वकारिकरता बड़ी संख्या में शामिल हुए इस दोरान दुर्ग के फ्राचिन मंदिर माचंडी में सभी ने पूजा अर्चना की जिस पर बूरा संगेत दर्शाते या कॉंगरेस के PCC मेंबर ने संजय धनकर ने अपनी नाराजी जिदाते हुए इसे गलत बताया और साथी कहा कि पूजा अर्चना करने में कोई भी प्राब्लम नहीं बस सनातन धर्म का पालन कर देवे सही वक्त में पूजा अर्चना की जानी चाहिए साथी राजनीती के चक्कर में किसी भी देव शक्ती का अपमान करना गलत है इसके साथी उन्होंने मुख्यमंत्री की काफिले के आपस में टकरा जाने का उधारन भी दिया इस दुरान उन्होंने प्रतिक्रिया दी माचंडी देवी का मंदिर है वो दुरुख सहर की सान है दुरुख सहर की देवी है सबसे पहले दुरुख सहर के वासी माचंडी को अपना कुल देवी मानते हैं और हम सबसे पहले पूजा माचंडी से करते हैं लेकिन चुकि यह सरकार माचंडी से भी बड़ी हो गई है, यहां के विधायक को सोचना चाहिए, माननी मुख्यमंदरी जी को सोचना चाहिए, कि जो मंदिर विगत कई सालों से, 50-60 सालों से, तो पहर के 12 बज़े चाहे वो नवरात्र हो, चाहे किसी भी समय हो, आज तक 12 बज़े से 4 बे तक मंदिर का पाट बंद रहता है, चाहे प्रधान मंद्री आ जाये, चाहे दुनिया में कोई भी आ जाये, लेकिन इस बार माचंडी को अपमानित करके, या माचंडी को छोटा बताकर, जिस तरी से तरीके से पित्र पक्ष में, दोपहर दर्वाजा खोलकर, पूजा अर्चना गर अपर कोई सुख कारे इस पित्र पक्ष में नहीं करते हैं, रही बत, जिस विगस्ती भारतिंदा पार् весь और हमारे शेर के विधायक बात कर रहे हैं और हमारे अराध्य देवी हैं अराध्य देवी का अपमान हुआ है तो उसका फल, CM की काफिले की गाड़ी आपस में टगरा गई और ऐसे जगर टगराई जहां इंसान तो इंसान भी आनी सकता हुआ जानवार आ गए तो यह सोचना चाहिए सहर की विधायक को और माननी मुख्यमंदरी जी को सोचना चाहिए कि आज के बाद ऐसा कोई कारगरम न प्रिपोर्ट